हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो माई चैनल आज मैं ये दो कलर का एक ग्राफ पैटर्न लाई हूँ देखिए बहुत प्यारा है और बहुत ही आसान है ये ये देखने में जितना जादा प्यारा लगता है बनाने में उतना ही बहुत जादा इजी है ये तो इसके लिए हमें और नमबर के स्टेज़ डालने होंगे तो आई इसको बनाना शुरू करते हैं इसमें मैंने तहरा फंदे डाले हुए हैं तो इसको हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले एक नीला दो तीन जैसे कि इसका ग्राफ मैंने स्क्रीन पर दिया हुए है तो उसके हिसाफ से सबसे पहले हमें जो सिंपल बनाने हैं तीन पंदे बनाने हैं उसके बाद हमें इसमें दूसरा कलर एड़ करना है यहाँ पर मैंने क्रीम कलर लगाया हुए है आप कोई भी दो कलर में इस डिजाइन को बना सकते हैं, बहुत प्यारा लगता है ये डिजाइन, एक क्रीम लिया हमने, उसके बाद 5 ब्लू, 2, 3, 4, 5, उसके बाद यहां से हमें इसको थोड़ा सा लूज करना है और इसको डीला चोड़ते हुए ऐसे एक बंदा बना देंगे बाकी जो बचे वे हमारे स्टेज़े हैं इसमें, जो फंदे हैं उनको ऐसे ही बन देंगे फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है सेकंड रो में, ग्राफ में देखते हैं हम एक, दो, ये दो हमें नीले बनाने हैं बाकी जो ये हमारा बीच का है, इसको और इसको हमें क्रीम कलर में बनाना है और जो ये बीच वाला है, इसको हमें ब्लू बना देना है अपकी बार इसको हमने क्रीम कलर बनाया इसको ब्लू और फिर से क्रीम कलर इस वाली रो में हमाल पर जितने भी flower हमें बनाने हैं वो इसी तरह से बनाने हैं बीच वाला पंदा लिए हो जाएगा और और बाकी वही रहेंगे अब देखिए यहाँ पर इसको cream बनाना है और cream बनाना है और इसको cream बनाना है second row भी यहां पर complete हो गई है अब हम इसकी third row बनाएंगे graph की मदद से इसमें हमें पहला फंदब वही लेना है blue अब की बार हमें इसके साथ वाले पंदे को cream बनाना है इसको blue बीच में हमारे तीन blue आ जाएंगे एक, दो और ये तीन इन तीनों को blue बना देंगे और ये जो side वाला पंदा है इसको हम cream बनाएंगे ऐसे फिर से blue ये वाला वाइप फिर बीच में तीन blue आ जाएंगे एक, दो तीन और ये लास्ट में इस वाले पंदे को इससे cream बनाएंगे और इसको blue ब्लू नेक्स्ट रो पर बहुत आसान डिजाइन है ये पर ये बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है अब की बार हमें जैसे हमने इस से पिछले वाली रो में किया था शुरू के दो फंदे blue बनाने हैं ये cream ये वाला फंदा हमारा blue और ये फिर से cream के दर तीन फंदे blue इसके बाद ये cream बीच में blue ये फिर से cream कलर और ये last के दोनों blue अब हमें इस वाले पंदे को cream बनाना है यहां पे इस वाले को cream बनाना है बागी सारे blue बनाएंगे इस ये इस बनाएंगे इस बाद इस फ्लावर को हमारे यहां पे एंड हो जाएगा जैसे स्टार्टिंग में हमारे पास एक फंदा जो था रूट रूट था ये यह अब हमने बनाया इसको बाकी blue बनाने हैं यहाँ पर यह वाला इसके सीद में बनाना है इसको यह डिजाइन यहाँ पर फिनिश हो गया है अब इसके बाद हमें एक रो प्लेन बनानी है सिंगल कलर में यह उल्टे पर है तो हम इसको उल्टी बुनाई से पूरा कर लेंगे यह वाला डिजाइन हमारे पर देखिए बनके तयार है यह इसको दुबारा से हमें कैसे स्टार्ट परना है यह मैं आपको बता देती हूं एक रो और बनाके तीन प्लेन बनाए हमने जैसे सबसे पहले बनाया था इसके बाद हमें यहीं से रो वन से स्टार्ट करना है इस वाले पंदे को वही क्रीम कलर से बनाएंगे फिर बाकी सारे ब्लू बनाएंगे तो इस तरह से यह हमारा जो डिजाइन है यह आगे बढ़ता जाएगा रो वन से आप इसको दुबारा से करते जाएए फाइज रोज में यह एक फ्लावर जो है हमारा कम्प्लीट हो जाता है फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी यह वीडियो प्लीज मेरी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें और बैल बटन को दबाना ना भूलें मिलती हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में बाई